और इसका जो वेतन होने वाला है वो थर्टी थाउजेंड और अब तक के इसमें केवल सिक्सटी फाइव आवेदन प्राप्त हुए हैं। आप उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम में कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती के बारे में जानना चाहते हैं तो आप सही वीडियो पे आए हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश राज्य सड़क राज्य सड़क परिवहन निगम, जो कि UPSRTC के अंदर, बरेली के अंदर बहुत सारी वैकेंसीज़ निकाली गई हैं, जैसे computer operator, peon, office assistant और कंप्लेंट अधिकारी, सुपरवाइज़र। तो अलग अलग कैटेगरी में जॉब निकाली गई हैं। ये सारी रिक्रूटमेंट जो है वो प्राइवेट कंपनियां करेंगी आउटसोर्सिंग के थ्रू। तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले जो रिक्ति पोस्ट की गई है उस रिक्ति में क्या-क्या योग्यताएं हैं और उसमें वेतन कितना होने वाला है और उसका सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है, तो ये सारा कुछ इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी करें उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम में जो कंप्यूटर की वैकेंसी निकाली गई है तो रिक्ति की पोस्ट करने की तिथि तेरह फरवरी 2023 था। और अगर बात करें इसमें योग्यता की, तो आपका इसमें ग्रेजुएशन मांगा गया है और ग्रेजुएशन के साथ साथ आपका ट्रिपल सी ओ लेवल या प्राइवेट जो ए डी सी ए होता है वो कोर्स का सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। और जो कार्य का विवरण है कंप्यूटर ऑपरेटर का जानते ही हैं। और इसमें महिला, पुरुष, विकलांग, भूतपूर्व सैनिक, खिलाड़ी सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। और इसका जो वेतन सीमा है दस हज़ार एक रुपये से बीस हज़ार के बीच में, यानी कि वेतन माह पंद्रह हज़ार रुपये तक आपको मिलेंगे। और न्यूनतम आयु की बात करें तो 21 से 45 वर्ष तक है। कार्यस्थल आपका होने वाला है उत्तर प्रदेश के बरेली डिस्ट्रिक्ट में। और इसको आवेदन आप यहीं से कर सकते हैं, नीचे आवेदन करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। लेकिन उससे पहले आप एक बात जान लें आवेदन करने से पहले कि अगर आप सेवा योजन पोर्टल पर रजिस्टर्ड हैं तभी इस पोस्ट के लिए आप यहां से आवेदन कर सकते हैं। आपको उसके लिए अपने सेवा योजन कार्यालय में विजिट करके या फिर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। अगर आपको नहीं आता तो आप वीडियो में कमेंट करके बताएं, मैं आपको बताऊंगा कि सेवा योजन का रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं बाकी अदर वैकेंसीज़ के बारे में, वो भी मैं आपको दिखा दूं कि और जो असिस्टेंट, प्यून और, और वैकेंसी जो हैं वो सारी मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो फटाफट हम आ जाते हैं बैक। तो जैसा कि आप देख सकते हैं 31 सीरियल नंबर पे एस एस एंटरप्राइजेस को टेक्नीशियन के लिए UPSRTC में पोस्ट निकाली गई है। इसमें आप देख सकते हैं वेतन बीस हज़ार रुपये है। यहाँ से भी आवेदन कर सकते हैं। अभी तक इनको केवल सैंतालीस आवेदन प्राप्त हुए हैं। उसके बाद अगर दूसरे की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें योग्यता एम बी ए है। और अगर तीसरे की बात करें तो senior office assistant, technical assistant का, इसमें भी आपका ग्रेजुएशन ट्रिपल सी मांगा गया है और इसकी सैलरी की बात करें तो पंद्रह हज़ार रुपये। और चौथा है हमारा अकाउंटेंट का, तो जिनके पास बी कॉम है वो अकाउंटेंट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, बट फाइव ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। और इसका जो वेतन होने वाला है वो थर्टी थाउजेंड और अब तक के इसमें केवल सिक्सटी फाइव आवेदन प्राप्त हुए हैं। और नेक्स्ट की बात करें तो असिस्टेंट कैशियर की भी वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए योग्यता बी कॉम बी एस सी मांगा गया है। इसकी सैलरी पंद्रह हज़ार होने वाली है। और नेक्स्ट की बात करें तो कंप्यूटर ऑपरेटर, जिसके बारे में मैं पहले बताया हूँ। और उसके बाद बात करें तो प्यून की, प्यून में सिर्फ आपके टेंथ पास मांगा गया है। वो प्यून की सैलरी की बात करें तो नौ हज़ार रुपये, उसके लिए भी आवेदन आप यहीं से कर सकते हैं। उसके बाद operation and support, M I S assistant, supervisor. तो इस बार उत्तर प्रदेश के बरेली जनपद में U P S R T C ने बहुत ही बड़ी भर्ती करवाई जा रही है। इस भर्ती में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आवेदन करें और आपको अगर आवेदन करना नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको पूरा गाइड करूंगा कि इसमें कैसे आवेदन करना है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और अगर हम हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में नए जॉब के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।